आज JSSC ने JSSC CGL और वैसे विज्ञापन जो आ चुके हैं और भविष्य में जो आने वाले हैं उनके एग्जाम से संबंधित कई सूचना जारी की है। तो देखते हैं JSSC के द्वारा जारी किया गया सूचना क्या है, यह JSSC CGL और अन्य छात्रों के लिए कैसे रिलेटेड है। सबसे पहले देखिए विज्ञापन संख्या दस दो हज़ार तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस यह JSSC CGL के लिए है। आवश्यक सूचना संख्या चार है जो दस आठ दो हज़ार तेईस को जारी किया गया है। बोल रहा गया है JSSC CGL के लिए आवेदन पत्र जो है बीस छः दो हज़ार तेईस से लेके तीन आठ दो हज़ार तेईस की मध्यरात्रि तक आवेदन आमंत्रित किया गया था। यानी कि तीन अगस्त को ऑनलाइन आवेदन करने का जो पोर्टल था वह बंद हो गया था। लेकिन JSSC ने फिर से बोला है कि अपरिहार्य कारण से ऑनलाइन आवेदन की तिथियों में निम्नवत संशोधन किया जाता है कि ऑनलाइन आवेदन का पोर्टल JSSC ने JSSC CGL के लिए फिर से खोल दिया है। तो इसके लिए रजिस्ट्रेशन कब तक करना है? रजिस्ट्रेशन की तिथि जो दिया गया है ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस से लेके पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस। इसके बाद फोटो और हस्ताक्षर अपलोड करने की तिथि कब तक दिया गया है? उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस की मध्य रात्रि तक दिया गया है। उसके बाद किसी भी तरह का जो संशोधन हो रहा था, जो कि आठ और नौ और दस दिया गया था, इस आठ और नौ दिया गया था, उसकी नहीं हुआ तो इसके बाद ग्यारह तक बढ़ा तक किया किया गया था कि ग्यारह तारीख के बाद संशोधन भी नहीं लेगा। लेकिन JSSC ने अब बोला है कि अब हम संशोधन के बदले क्या, संशोधन के बदले हम न्यू रजिस्ट्रेशन भी एक्सेप्ट करेंगे। और संशोधन की आखिरी तिथि क्या रखा गया है? इक्कीस बाईस तेईस, यानी कि तीन तेईस आठ तक आपको किसी भी तरह के त्रुटि है, नाम, लिंग, date of birth, mobile number, email ID छोड़कर इसको संशोधन कर सकते हैं। और इसके साथ JSSC ने मॉडिफाइड परीक्षा कैलेंडर भी जारी कर दिया है दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए। तो झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस, जिसका एक एग्जाम अभी अधिकांश एग्जाम हो चुका है, इसका कुछ शिफ्ट का बाकी है और इसका रिजल्ट प्रकाशन अक्टूबर दो हज़ार तेईस के दूसरे सप्ताह में कर दिया जाएगा। इसके बाद पीजीटी, पीजीटी का एग्जाम में कोई हेरफेर नहीं किया गया है। अठारह अक्टूबर से दस नवंबर दो हज़ार तेईस तक पीजीटी का एग्जाम होगा। इसका एडमिट कार्ड एक दो दिन में एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। अब झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार तेईस, इसका एग्जाम जो है दो नौ दो हज़ार तेईस से होगा। इसके बाद है JSSC CGL, इसका एग्जाम जो है चौदह अगस्त चौदह दस दो हज़ार तेईस यानी चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से लेके पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस यानी कि दो दिन लख रखा गया है। और इसका दिसंबर में रिजल्ट जारी करने की संभावना है, यानी कि चौदह और पंद्रह अक्टूबर को JSSC CGL का एग्जाम जारी किया जाए, एग्जाम होगा। उसके बाद कुछ आने वाले विज्ञापन के बारे में भी बता देते हैं। इसके बाद नगरपालिका का एग्जाम जो है उनतीस अक्टूबर 2023 को आयोजित किया जाएगा। उत्पाद सिपाही का फिजिकल कब होगा? तो फिजिकल जो है अभी अभी तक आज के डेट तक कैलेंडर के अकॉर्डिंग ही चल रहा है कि labassistance का एग्जाम हो गया, एग्जाम अधिकांश शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो गया, कुछ शिफ्ट बाकी है जो दस नौ दस ग्यारह तक खत्म हो जाएगा। उसके बाद उत्पाद सिपाही का जो फिजिकल रहे वह सितंबर 2023 से नवंबर 2023 यानी सितंबर अक्टूबर नवंबर यानी कि लगभग तीन महीने तक रखा गया था इसका डेट। अगस्त तो आज 10 अगस्त हो चुका है, तो सितंबर में फिजिकल इसकी शुरुआत होने की पूर्ण संभावना है क्योंकि JSSC अपने कैलेंडर के अकॉर्डिंग चल, चल रहा है। इसके बाद आईटीआई वालों के एग्जाम जो होगा 15 दिसंबर 2023 से लेके 17 दिसंबर 2023 तक। इसके बाद है मैट्रिक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2023, इसका जो है अट्ठाईस दस दो हज़ार तेईस को इसका परीक्षा की तिथि संभावित है। इसके बाद जो है आपका है जो अभी प्राइमरी टीचर का विज्ञापन निकला है उसका एग्जाम कब होगा? ऑनलाइन मोड में इसका एग्जाम होगा। उसका नवंबर 2023 का दूसरे सप्ताह यानी कि जो अभी पी पीआरटी वालों का एग्जाम निकला है यानी कि मिडिल स्कूल के शिक्षकों का एक विज्ञापन, उसका एग्जाम की तिथि जो रखा गया है नवंबर 2023 रखा गया है। झारखंड स्नातक तकनीकी विशिष्ट, इसका एग्जाम जो होगा विज्ञापन आएगा अगस्त तीसरे सप्ताह में यानी कि पंद्रह बीस बीस तारीख के आसपास, बीस अगस्त के आसपास इसका विज्ञापन आएगा और नौ इसका एग्जाम होगा नवंबर 2023 में। इसके बाद है महिला परीक्षक 2023, इसका एग्जाम जो विज्ञापन जो होगा दो चार दिन में इसका विज्ञापन अब जारी कर दिया जाएगा महिला परीक्षक का, और जो है नवंबर 2023 के तीसरे सप्ताह में इसका एग्जाम हो जाएगा महिला परीक्षक का। उसके बाद है जो इंटरमीडिएट स्तर टेन प्लस टू वालों के लिए जो टाइपिंग वाला पोस्ट था लगभग 900 कुछ पोस्ट है, इसका विज्ञापन जो है अगस्त 20-25 के बीच में आ जाएगा। इसका भी एग्जाम जो है नवंबर 2023 में आयोजित किया जाएगा। तो कुछ विज्ञापन जो है नया ऐड हुआ है। और लेकिन सबसे बड़ी बात है कि JSSC CGL का लिंक फिर से ओपन कर दिया। इसमें क्या बात रहा कि फिर से आवेदन के लिए लिंक ओपन किया गया है, या हो सके JSSC के या किसी नेता विधायक के सगे संबंधियों को ऑनलाइन करना छूट गया होगा और जिन्होंने सेटिंग करवा लिया कि यह हो सके यह भी कारण हो सकता है। सवाल तो हर एक कुछ भी सवाल उठ सकता है ना, लेकिन क्या कारण है। लेकिन ओवरऑल हुआ है कि JSSC CGL के आवेदन का लिंक फिर से एक्सटेंड कर दिया गया है। सारा समर्पित होने के बाद भी अभी 11 से 15 के बीच आवेदन कर सकते हैं। इसमें कितने आवेदन होंगे नहीं जानते हैं, कौन-कौन आवेदन करेंगे और इसका क्या परिणाम होगा भविष्य में आपको पता लगेगा भविष्य में। तो देखते हैं अब क्या होगा। लेकिन फिलहाल एग्जाम की तिथि JSSC ने जारी कर दिया है और उसी तिथि के अनुसार अभी तैयारी JSSC की पुरजोर चल रही है। Thanks for watching.